इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कार्य पुस्तिका वाटिका कच्छा पांच पाठ वन्नईस किन्ना और देश की ओर की वर्क सीट पर चलिए सुरू करते हैं पहला प्रस्ण है चित्र देखकर उत्तर दीजिए चित्र बना हुआ है इसको देखकर उत्तर देना है प्रस्ण क्या है चित्र में क्या दिखाई दे रहा है तो अब देखना इसमें क्या क्या दिखाई दे रहा है ये देखो एक बड़ा सा पहाड है ये इसमें देवदार के पेंड है घर बना हुआ है नदी है और ये सब प्राकृतिक द्रिश्य है तो यही यहां लिखना है तो अगला प्रस्न रामपूर किस प्रदेश में इस्थित है उत्तर है रामपूर हिमाचल प्रदेश में इस्थित है अगला प्रस्न लेखक ने रामपूर से कहा के लिए प्रस्थान किया उत्तर लेखक ने रामपूर से किन्नावर के लिए प्रस्थान किया अगला प्रस्ण है यदि आपको यात्रा करनी हो तो आप कहां की यात्रा करेंगे और यातायात के किन किन साधनों का प्रियोग करेंगे उत्तर है मैं हिमाचल प्रदेश की यात्रा करना चाहूंगा पहले मैं वायु मार्ग द्वारा हिमाचल प्रदेश जाऊंगा और फिर उंचे उंचे पहाडों पर जाने के लिए घोडे का प्रयोग करूंगा अगला प्रस्ण नीचे दिये गए वाक्यों में विराम चिन्हों कॉमा पूर्ण विराम बिस्मयाद इसू चक्चिन्ध प्रस्णवा चक्चिन्ध का प्रयोग कीजिए इन चिन्हों का प्रयोग करना है यह लिखा है रामपूर से सत्रह मई को प्रस्थान किया तो यह पूरा-पूरा सीधा संटेंस है तो यहाँ पूर विराम लगेगा इसको लिखके पूर विराम लगा देंगे क्या घोडी की पीठ कटी है तो प्रस्na पूछा गिया है तो इसको यहाँ पुरा लिखके यहाँ प्रस्णवा चक्चिन ह्लगा देंगे मत पूछिये अंतिम चार मीर ने क्या गती बना दी तो यहां मत पूछिये के बाद कामा लगाएंगे और बाकी चीजे लिख के यहां प्रस्नवाचक चिन्ह लगा देंगे फिर कास मैं भीस वरस का हो जाता थे हां आस्चरिक किया जा रहा विसमे से तो कास के बाद यह विसमे आदि सुचक चिन्ह लगा देंगे मैं भीस वरस का हो जाता और इसके बाद पूर्ण विराम हम दीरे दीरे आगे बढ़े यह पूरा पूरा संटेंस है तो यहां पूर्ण विराम लगा देंगे अगला प्रस्ण नीचे दिये गए सब्दों के वाक्य प्रयोग कीजिए वाक्य में प्रयोग करना है घोडा पहले लोग घोडा की सवारी करते थे सूर्यास्त तो यहां लिख देंगे दिन समाप्त होने पर सूर्यास्त होता है इस तरह से इसको लिख लेंगे अगला है ठकान इसको प्रयोग करेंगे काम करने के बाद ठकान हो जाता है खानाव दोसी एनि जिसका खाने पीने का ठिकाना ना हो जैसे लिख सकते हैं ज्यादा तर ट्रक ड्राइवर खानाव दोसी जीवन जीते हैं इस तरह से यह संटेंस पूरा कर लेंगे अगला है गुफा लोमडी गुफा में रहती है यह जरूरी नहीं है कि आप ऐसे ही लिखें इन सब सब्दों का प्रियोग आप अपने हिसाब से वाक्यों में कर सकते हैं जैसे भालू तो भालू जंगल में पाए जाते हैं या ऐसे भी लिख सकते हैं जंगल में भालू दोड रहा था आप अपने हिसाब से भी बना सकते हैं नीचे दिये गए सब्दों के विलोम सब्द लिखिए भी लोम लिखना है ठंडा, गरम, आकास, पाताल, धूब, छाया, थोड़ा, ज्यादा, नीचे, ऊपर, रात, दिन अगला प्रस्म खंड अ और खंड ब किससे ही जोड़ी बनाए ये सब पाठ में दिया गया है उसके हिसाब से जोड़ी बनाना है पहला है सुडरा गाउं इसको मिलाना है बाड़ा सुर की भारिया ने साथ संतानों को जन्म दिया था इससे मिला देंगे चस्म का जल, इसको मिलाना है अमृत समान खंपा लोगों की भासा तो ये तिबबती कि नवर देश का प्रवेशद्वार ये है मान्यवरी की धार इस तरह से इसका मिलान कर लेंगे अगर वीडियो पसंद आया है तो इसको लाइक, सब्सक्राइब और सेयर जरूर करें धन्यवाद